नमस्कार दोस्तों, अगर आपको यह देखना है कि कौन सा लड़ाकू विमान कितना ताकतवर है और उसमें कितनी एडवांस टेकनोलोजी लगी हुई है, तो इसे मापने के लिए और इसे जानने के लिए पीडियां बनाई गई है. यानी कि जनरेशन आपको यह चेक करना होगा कि इस लड़ाकू विमान की कौन सी जनरेशन है, जैसे कि जो अमेरिका का F-16 है, जो पाकिस्तान के पास है, वो फोर्थ जनरेशन, लडाकू विमान है, चौथी पीडि का भारत के पास जो राफेल है, यह चार पी फाइव यानि की साढ़े चावी पीडी का, इसके बाद आती है फिफ्थ जनरेशन, यानि की पांचवी पीडी के लड़ाकू विमानों की श्रेणी, इस श्रेणी में तमाम देशों ने कोशिशें करी हैं, लेकिन सिर्फ दो ही लड़ाकू विमान बन पाए हैं, एक F-22 रेप्टर, द दोनों ही अमेरिका ने बनाए हैं, इसके बाद आती है सीधी छठी पीडी के, लड़ाकू विमानों की श्रेणी, हालांकि आज तक दुनिया का कोई भी देश 6th जनरेशन, यानि की छठी पीडी का लड़ाको विमान नहीं बना पाया है, ले लेकिन इसको लेकर दो देशों में जबरदस्त रेस छिडी है, पहला है अमेरिका, दूसरा है रूस, और ये रेस इसलिए ज्यादा महत्तोपूर्ण है, क्योंकि दोनों में से जो भी देश पहला 6th जनरेशन फाइटर जेट बना लेगा न, उसकी वायू सेना को पूरे वर्ल्ड में नंबर वन माना जाए क्योंकि 6th generation की जो टेकनोलोजी है, उसके सामने दुनिया की कोई भी वायू सेना ना तो टिक सकती है, ना ही उसे चैलेंज कर सकती है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? अभी आपको पता चल जाएगा, दरासल अमेरिका के F.A.X.X. नाम के, के छठी पीड़ी के लड़ाकू व पिमान बना रहा है। लेकिन पिछले साल नवंबर 2023 में खबर आई कि रूस यूक्रेन युद्ध की वजह से रूस के पास फंड नहीं है, पैसा नहीं है। इसी वजह से रूस का मिग 41 हाईपरसॉनिक बनाने का सपना खत्म हो चुका है, तबाह हो चुका है। इतना ही नही स्क्रीन पर। आप देखिए कितने कड़े शब्दों का इस्तेमाल किया गया। इसमें मिग 41 को एक सर्टिफाइड फेलियर बताया गया, यानि कि बाकायदा मिग 41 को प्रमान पत्र दिया गया फेल का, लेकिन आज इस पर जो खबर आई है, उसने अमेरिका तक को हिला दिया और सबसे खास बात, अगले साल 2025 में रूस इसकी पहली टेस्ट फ्लाइट भी अंजाम दे सकता है। जी हाँ, अगले साल 2025 में आप वर्ल्ड का पहला 6 जन रेशन फाइटर जेट उड़ता देख सकते हैं, इसकी संभावना बहुत ही ज्यादा हाई है। इतना ही नहीं रूस इसमें दुनिया की ऐसी टेक्नोलजी इंटीग्रेट करने जा रहा है, जो आज तक लड़ाको विमानों में कभी नहीं की गई। फॉर एक्जामपल बताया जा रहा है कि रूस इसमें एक लेजर वेपन को इंटीग्रेट कर सकता है, जिसकी मदद से यह अनलिमिटेड ले सकता है, दुश्मन के खिलाफ उदाहरन के लिए आज की तारीख में जो सबसे ज्यादा मिसाइल एक, लड़ाको विमान में लग सकती है वो 21 से लेकर 22 है, जो कि अमेरिका के F-15 में लगाई जाती और इनमें से भी 10 से लेकर 12 ही मिसाइले होती है, जो दुश्मन की एक लड़ाको विमान से आप दुश्मन के 5 से लेकर 7 लड़ाको विमान ही मार सकते हैं, लेकिन लेजर वेपन के साथ ये इशू नहीं है, वो बिजली से चलने वाला उपकरण है, वो unlimited shot ले सकता है, यानि कि निशाना चूक भी गया तो कोई दिक्कत नहीं है, और दूसरी बड़ी बात ये, लेजर वेपन होने की वजह से, चाहे आप 10 लड़ाको विमान मारो, 20 मारो, 30 मारो, आपको इस बात की टेंशन नहीं है कि आपकी मिसाइलें खत्म हो जाएंगी, आपका लड़ाको विमान का जो फ्यूल है, यानि कि जो उसमें इंधन है, वो खत्म होगा, तो ही आपको जमीन पर आना पड़ेगा, वरना मिसाइलों के लिए जमीन पर आने की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन इस लड़ाको विमान का सबसे बेस्ट फीचर होगा, इसका हाइपरसॉनिक होना, दरसल आप जानते ही हैं कि दुनिया में इस वक्त सिर्फ रूस ही एक ऐस जिसके पास हाइपरसॉनिक टेकनोलजी मौजूद है, वो भी फुल्ली डेवलप्ट, यहां तक कि रूस इस हाइपरसॉनिक टेकनोलजी का इस्तिमाल करके तीन अलग-अलग मिसाइलें बनाकर यूक्रेन के खिलाफ इन्हें दाग भी चुका है, वहीं बाकी के जो देश है भारत, अमेरिका, चीन, यह अभी इस हाइपरसॉनिक मिसाइल को बनाने में ही लगे हैं, इससे आप अंदाजा लगाईए कि रूस हाइपरसॉनिक टेकनोलजी में कितना आगे है और इसी का इस्तिमाल रूस करना चाहता है, मिक-41 में और वो इसे दुनिया का पहला हाइपर सौनिक लड़ाकू विमान बनाना चाहता है, है यह बहुत ज्यादा बड़ी बात होगी, अगर रूस ऐसा कर पाता है, तो वह 100% एवियो निक्स टेकनोलोजी में, यानि कि वायुसेना के मामले में, अमेरिका को बहुत ज्यादा पीछे छोड़ देगा, हालां कि आपके मन म सवाल होगा कि सब कुछ अच्छा ही है, क्या कुछ नेगेटिव नहीं है, तो एक चीज नेगेटिव है, नेगेटिव ये कि रूस अभी तक भी एक प्रॉपर स्टेल्थ टेकनोलोजी नहीं डेवलप कर पाया है, उसने A57 बनाने की कोशिश करी, सू 75 बनाने की कोशिश करी लेकिन किसी को भी वो प्रॉपर स्टेल्थ नहीं बना पाया है, और अगर वो मिग 41 को भले ही हाइपरसॉनिक बना ले, उसमें लेजर टेकनोलोजी लगा दे, लेकिन अगर उसमें वो प्रॉपर स्टेल्थ टेकनोलोजी नहीं लगा पाता है, तो वो छठी पीड़ी का करता हुआ देखने को मिले मैं तो इसके लिए बहुत एक्साइटेड हूँ आपका